साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel pramod technical kheti। किसान भाइयों, आज की वीडियो में मैं आपको गन्ना बुवाई की एक नई विधि की संपूर्ण जानकारी दूंगा, जिसको फगवाड़ा विधि के नाम से जाना जाता है। अगर आप अपने खेतों में इस विधि से गन्ने की बुवाई करोगे तो बहुत ही कम लागत में बहुत अधिक पैदावार गन्ने की अपने खेत से निकाल पाओगे। तो किसान मित्रों, वीडियो में लास्ट तक बने रहना। इस विधि की मैं आज आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। इस विधि से गन्ना बुवाई के लिए आपको खेत की पलेवा नहीं करनी, सूखा खेत ही तैयार करना है और मुश्किल से तीन या चार जुताई आपको अपने खेत में करनी है। उसके बाद पाँच फुट की दूरी पर बेड बनाने हैं। और किसान भाइयों, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, नालियों में एक हल्की सी सिंचाई कर देनी है। उसके बाद किसान भाइयों आपको बुवाई करनी है। इस विधि से बुवाई करने के लिए आपको कुछ इस प्रकार बीज तैयार करना पड़ेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो किसान भाइयों, ये जो बीज तैयार किया जा रहा है। किसान मित्रों, आप देख पा रहे होंगे जो हमारी गन्ने की आंख होती है उससे नीचे का हिस्सा बहुत कम रखा जाता है, ऊपर को अधिक रखा जाता है। और किसान भाइयों, ऐसे ही बीज तैयार किया जाता है। इस विधि के लिए सिंगल आंख का इसको आप बीच में से नहीं काटें, जहां गन्ने की आंख होती है उससे एक आंगुल छोड़कर काटें। और किसान भाइयों, कुछ इस प्रकार खेत में इसकी बुवाई की जाती है खड़ी गुल्ली द्वारा। जहां गन्ने की आंख होती है सिर्फ उतना ही पोरी का हिस्सा ज़मीन में गाढ़ा जाता है, बाकी का किसान भाइयों जैसा आप देख पा रहे हो ऊपर छोड़ दिया जाता है। क्योंकि किसान भाइयों, जितना हमारे आंख से ऊपर का हिस्सा किसान मित्रों जो आप देख पा रहे हो ऊपर है, यही इसको जमने में मदद करता है, क्योंकि इसमें सारा भोजन ऊपर से नीचे की तरफ जाता है। किसान मित्रों, आप ये ना समझें कि ये अगर ऊपर रह गया तो हमारी ये पोरियाँ सूख जाएंगी। किसान मित्रों, ऐसा कुछ नहीं होता, इसी से इस गन्ने का जमाव होता है, क्योंकि जितना भी आँख से ऊपर पोरी में पोषण होता है वो ऊपर से नीचे की तरफ जाता है। तब तक हमारी पोरी पूरी प्रकार से जड़ों का विस्तार नहीं कर लेती, तब तक यही हिस्सा पौधे को पोषण देता है। तो भाइयों, जैसा आप देख पा रहे हो, कुछ इस प्रकार इस विधि द्वारा गन्ने की बुवाई की जाती है। जो हमने नालियाँ तैयार की हैं, जिसमें हमने सिंचाई की है किसान भाइयों, उसी में बेड के एक साइड में कुछ ऊपर खड़ी पोरी द्वारा बुवाई की जाती है। और किसान भाइयों, कुछ दिनों में ही गन्ना आपको अपने खेत में कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा, जैसा कि आप देख पा रहे हो किसान भाइयों।
इस विधि से बुवाई करने के बाद किसान मित्रों, बहुत ज़बरदस्त हमारा गन्ना ब्यांत करके चलता है। गन्नों की संख्या बहुत ही अत्यधिक होती है, क्योंकि गन्ने की फसल के लिए पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है। गन्ने की फसल को सिर्फ नमी की आवश्यकता होती है और किसान भाइयों, इस विधि में बहुत कम पानी प्रयोग किया जाता है। सिर्फ हमको हल्का हल्का पानी नालियों में देना पड़ता है, जिससे कि हमारा जहाँ पर गन्ना लगा होता है वहाँ तक पानी की नमी पहुँच जाए। उस कारण किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे गन्ना बहुत ज़बरदस्त ब्यांत करके चलता है और गन्नों की संख्या किसान भाइयों लास्ट तक बहुत अधिक बनी रहती है, क्योंकि किसान भाइयों, इस विधि से जब हम अपने खेत में बुआई करते हैं तो लाइन से लाइन की दूरी चार या पाँच फुट रखते हैं और किसान भाइयों, गुल्ली से गुल्ली की दूरी दो फुट रखने के कारण किसान भाइयों, पौधे को अच्छी खासी ब्यांत करने के लिए जगह मिल जाती है, जिस कारण गन्नों की संख्या बहुत ज़बरदस्त होती है। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे किसान भाइयों, एक पोरी से लगभग पंद्रह बीस गन्ने आसानी से तैयार हो जाते हैं और सारे ही गन्नों की लंबाई और मोटाई किसान मित्रों बहुत अच्छी होती है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। किसान मित्रों, अब बात करते हैं इस विधि से गन्ने की पैदावार एक एकड़ में कितनी निकलती है। तो किसान भाइयों, पैदावार डिपेंड करती है कि आपने इस विधि द्वारा अपने खेत में कब बुवाई की थी और कैसी गन्ने की देखरेख आपने अपने खेत में की है। अगर आपने किसान भाइयों इसकी सही समय पे अपने खेत में बुवाई की है, जो कि इसका गन्ना बुवाई का सही समय एक अगस्त से लेके पंद्रह अक्टूबर तक का बेस्ट समय होता है, तो किसान भाइयों अगर आप उस समय पर अपने खेत में इस विधि द्वारा बुवाई करते हो तो आपको अपने खेत में लगभग 800 से 1200 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से पैदावार देखने को मिलेगी। क्योंकि किसान भाइयों, पंजाब के डॉक्टर अवतार सिंह काफ़ी वर्षों से इसी विधि से अपने खेतों में बुवाई करते हैं और किसान मित्रों, उन्होंने ही इस विधि को फगवाड़ा विधि नाम दिया है, क्योंकि उनके गांव का नाम फगवाड़ा है। सबसे पहले किसान मित्रों, उन्होंने अपने खेत में इस विधि से गन्ने की बुवाई की थी। तब उन्होंने खड़ी पोरी द्वारा अपने खेत में सबसे पहले बुवाई की थी। तब उन्होंने लाइन से लाइन की दूरी चार फुट और किसान भाइयों पोरी से पोरी की दूरी दो फुट रखी थी। लेकिन किसान भाइयों धीरे धीरे वो दूरी बढ़ाते गए और आज अपने खेतों में वो लाइन से लाइन की दूरी नौ फुट और किसान भाइयों गुल्ली से गुल्ली की दूरी चार फुट रखते हैं और 800 से 1200 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से गन्ने की पैदावार लेते हैं और पूरी साल गन्ने के साथ अपने खेतों में सहफसली के रूप में सभी प्रकार की फसल बोते हैं और उनकी भी बहुत ज़बरदस्त पैदावार गन्ने के साथ में निकलती है। वहीं किसान भाइयों, अगर इसकी लाइन से लाइन की दूरी पाँच फुट और वर्ड से वर्ड की दूरी दो फुट रखी जाए तो किसान भाइयों बहुत ही आसानी से 500 से 800 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से निकलती है। अब के पहली बार मार्च के महीने में दो बीघा इसी विधि द्वारा गन्ने की बुवाई करेंगे और किसान भाइयों तब देखते हैं कि मार्च के महीने में बुवाई करने पर इस विधि से गन्ने की पैदावार कितनी निकलती है। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जिन किसान साथियों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। किसान भाइयों, मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।